विधानसभा मानसून सत्र का आज दूसरा दिन है और लगातार, क्योंकि पहला दिन शोक प्रस्ताव में निकल गया, दूसरा दिन विपक्ष आज लगातार कई मुद्दों को लेकर के हमारे साथ विपक्ष के विधायक हैं हरीश धामी जी। धामी जी, क्या कुछ विषय है, आज आप धरना दे रहे हैं, क्या कुछ विषय है आप?
देखिए, ये बहुत ही एक जो है महत्वपूर्ण विषय है और चिंताजनक बात है कि जहां देश का प्रधानमंत्री डिजिटल इंडिया की बात करता है, फाइव जी की बात करता है, उसी सेत उसी देश के लोग जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर रहते हैं, जहां का बेटा सैनिक के रूप में सेवा देता है तो गांव के लोग या वहां का बुजुर्ग निःशुल्क सीमा के प्रहरी के रूप में काम करते हैं, वो क्षेत्र आज भी पचास प्रतिशत भूभाग जो है मोबाइल नेटवर्क से वंचित है। और वहाँ पे मैंने विधायक निधि से छब्बीस लाख पचास हज़ार रुपये की धनराशि एक साल पहले बी एस एन एल company को दे दी है। छः महीने पहले टावर तैयार हो गया है, लेकिन सरकार के दबाव में कहीं ना कहीं जो प्रेशर है उसके तहत वो जो है मोबाइल टावर चालू नहीं हो पा रहा है। इसलिए मुझे आज मजबूरन विधानसभा में आमरण अनशन में बैठना पड़ रहा है।
पहले दिन शोक प्रस्ताव में निकल गया, दूसरे दिन जो विपक्ष के विधायक हैं लगातार हम देख सकते हैं, क्योंकि केदारनाथ विधानसभा क्षेत्र से जो मनोज रावत जी हैं विधायक, अपनी समस्याओं को लेकर के, अपनी मांग को लेकर के आज सामने, क्या कहेंगे सर, क्या कुछ आपके विषय है?
देखिए, उत्तराखंड के चारों धामों से मैं एकमात्र विधायक हूं और आज देश में सारे तीर्थ स्थान, सारे पर्यटक स्थल, सारे स्थान खुल चुके हैं, सिर्फ चार धाम यात्रा के लिए बंद किए गए हैं। इससे इन चारों धामों के लोगों की और यहाँ से लेकर के दिल्ली तक के लाखों लोगों की रोजी रोटी का संकट हो गया है। तो मेरा ये कहना है कि सरकार अविवेकशील सरकार, अनिर्णय वाली सरकार के कारण ये यात्रा शुरू नहीं हो पा रही है। तो मैं सरकार का ध्यान आकर्षित करने के लिए सरकार को सद्बुद्धि आए और चार धाम यात्रा शुरू हो, ताकि हमारे लोगों के होटल प्रतिष्ठान जो नीलाम होने वाले हैं वो रुकें और हमारे इन यात्रा से जुड़े हुए लोग जिनके बच्चे भूख से बिलबिला रहे हैं, जिनके बच्चों की फीस नहीं जा पा रही है, जिनका जीवन स्तर खत्म हो गया है, वो सब अपना सामान्य जीवन स्तर फिर से शुरू कर पाएँ।
रावत जी, चार धाम से जुड़ा एक विषय देवस्थानम बोर्ड का भी है, आ, क्या विपक्ष रणनीति बना रही है देवस्थानम बोर्ड, क्योंकि सरकार के तो लगातार बयान विरोधाभास में है।
देखिए, जब ये देवस्थानम चारधाम देवस्थानम बिल आया था उस समय से कांग्रेस सदन से बाहर और सदन के भीतर इसका पुरजोर विरोध कर रही थी और कांग्रेस ने प्रमुख विपक्षी दल होने के नाते इस बिल को प्रवर समिति के सामने भेजने की भी मांग करी थी। लेकिन उत्तराखंड में इससे हास्यास्पद स्थिति क्या होगी कि सत्तावन विधायकों के बहुमत के दम पर जिस बिल को प्रवर समिति में नहीं भेजा, अब सरकार कह रही है कि अधिकारियों की हाई लेवल कमेटी, यानी मुझे तो लगता है कि संसदीय लोकतंत्र पर भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री का, मंत्रियों का, कैबिनेट का भरोसा नहीं है, जो अपनी कैबिनेट के निर्णय को और जो अपनी सरकार के बहुमत से पारित किए गए कानून को अपने अधिकारियों से समीक्षा कराती है। तो हमने इस बार तय किया है कि इस बिल के लिए हमारे साथी विधायक हरीश धामी जी एक प्राइवेट मेंबर बिल ला रहे हैं। ये चार धाम देवस्थानम बोर्ड है, इसके निरसन की हम आ, हम इसके निरसन के लिए एक बिल ला रहे हैं। और मैं तो ये कोशिश कर रहा हूँ कि सरकार को सद्बुद्धि आए।
अधिकारियों की हाई लेवल कमेटी के बजाय सदन में कांग्रेस के प्राइवेट मेंबर लाए गए बिल पर वो इस बिल को निरस्त करने के लिए, इस बिल के निरसन के लिए कांग्रेस के पक्ष में और जो प्राइवेट मेंबर बिल आ रहा है उसके पक्ष में भारतीय जनता पार्टी के विधायक और सरकार वोट दें और इस बिल को निरस्त करें।
ठीक है। तो ये देवस्थान बोर्ड को लेकर नई रणनीति के साथ जो है विपक्ष सामने आया है और देवस्थान बोर्ड को लेकर के लगातार उसको निरस्त करने को लेकर विपक्ष जो है वो मुखर है। अपने सहयोगी विष्णु सैनी के साथ मैं धीरज सजवान, E T V Bharat, Dehradun.